आज उसका गाना रेकॉर्ड हो रहा है, फिल्म का नाम है प्रेम युद्ध, जिसके डिरेक्टर है मुहम्मद हरीब जी, प्रोडूसर है राजीब जी, यह फिल्म राची में सूट हो रही है जहरकंड में, बहतरीन लोकेशन पर, और इस फिल्म की कहानी बहुत यूनिक है, ब और मैं पर्सनली अभी तक ऐसी फिल्म नहीं क्या हूँ, जो एक नेचुरल फिल्म जिसको कहते हैं, एक आपके समाज में जो चीजे चलती रहती है, उसी से चीजों को उठा के बनाया गया है स्क्टोरी को, जो आपको खुद को कनेक्ट करेगे इस फिल्म, और गाने कहीं भ और समर्च चतुवेटी जी, जो बहुत अच्छे किरदार में इस फिल्म में आ रहे हैं, इनको तो आप बहुत सारे फिल्मों में देख चुके हैं, और हमारे डिरेक्टर मॉम्मद हभी जी, जो कि इस फिल्म को डिरेक्ट कर रहे हैं, अब बाकी समर्च जी बताएंगे कि मुझे अश्ली फिल्म नहीं बनानी है तो अब निर्देशक और कलाकारों की जम्मेदारी इतनी बढ़ गई है कि उस कसोटी पे खरा उताना है एक पटकता लिखी गई निर्देशक अभी सरके दोरा जो उनकी जिंदगी में कहीं न कहीं आज पास की कुछ घटनाओं से प् हाँ हम लोग खाना वही बना रहे हैं लेकिन इस बार स्वाद आपको अलग मिलेगा इसका दावा जरूर है दाल चावल वही हैं लेकिन दाल में तड़का इस बार कोछ अलग है फिल्म का नाम है प्रेम युद्ध म्यूजिक दे रहा है दामदर भीया अच्छे गाने हैं सा करें कही ना कहीं अपने आप में संपून कलाकार हैं और सब के सामने कसोटी है कि उन्होंने अब तक जो किया है वो छोड़के उनको एक नए रूप में प्रस्तुत कर रहा है तो मैं तो इनको वैसे ही बोल रहा हूं कि सर आप हमारे कपिल देओ हैं आप ही कैप्टिन उप हम लोग तो टैलेंडर नहींए है आप जैसान बताओगे उस ऑडर में बैटिंग करने चले जाएंगे कहानी कहीं ना कहीं एक सार्थक कहानी पर कोई उसमें अनावश्यत्य चीज Holy rings फेख ट जहां पर हास से होना चाहिए जहां पर रोमांस होना चाहिए और जहां पर कहीं ना कहीं जो कहा जाता है हमारी जंदगी में नौ रस होते हैं उन नौ रसों का संपूल नरेटर एक डारेक्टर बना है तो एक कथाकार के रूप में एक निर्देशक की कहानी है जो शायद आप लोगों के दिलों को छू जाएगी आखों में नमी और चेहरे पर मुस्कुराहट दे जाएगे ओवर टू हवीप सर अब इस बात से इतिफाक रखता हूं कि जी ने जो कहा कि अश्लील नहीं है और डिफरेंट है ठीक है सब लुक बूलते हैं मैं सिर्व इतना कहूंगा कि हम एक अच्छी कहानी लेकर के आ रहे हैं एक मसाला फिल्म है जिसमें सारे रस मिलेंगे जैसे सम्ष जी ने कहा कि उसमें सारे जिन्दगी के सारे रस मिलेंगे और जब आप देखेंगे तो आपको लगेया कि कहीं पे भी हम किसी की जिन्दगी देख रहे हैं और कोई अपनी कहानी सुना रहा है प्टक Take था जो डिरेक्टर बताते जा और वो बहुत ही स्मूतली जाएगी और मज़िदार होगी आप रोते रोते हंस देंगे और हंसते हंसते रो देंगे इसके ऐसे कई सीन है मैं दावे के साथ बोल रहा हूं और गौरब जी का मैं जादा नहीं कहूंगा किरिसिटी और अडियन्स को बढ़ाने के लिए सिर्फ ए बहुत बढ़ा नहीं लेकिन अब तक डबल रोल का उसकी भी अपनी जिंदगी ऐसी होगी लेकिन नहीं इसमें यही चैलेंज है जोरब जी डबल रोल में किस रूप में आने वाले हैं और इसका नाम प्रेम होगा एक का नाम युद्ध होगा एक प्रेम की प्रतीमा है और अब करना जाई जाई है अब जी खुद एक बहुत अच्छे एक्टर है और अपने आपको साबित कर चुके हैं तो किस तरह से यह सारे अक्टरों को बाहर निकालेंगे उनके एक्टिंग को जो जितना जिसके अंदर है उकात उसारा नी चोड़ने वाले हैं क्योंकि यह खत अच्छा लग रहा है इनके साथ काम करके और यह निलू जी है अगर मैं अभी बता दूगी तो फिल्म देखने का मजा ही नहीं रहेगा सो एक छोटा सा बता सकती हूँ पंजाबी गल हूँ मैं इसमें तो बहुत ही अच्छा करेक्टर है जब ओडियंस फिल्म देखेगी तब ओडियंस खुद कहेगी कि कितना अच्छा करेक्टर है मेरा ही नहीं सभी का जैसे कि गरल जी जो जैसे अभी बोल रहे दे समर जी एक सब्सक्राइब अपने एक्ट में एक दम खरी उतरना चाहूंगी और दिल से मैनत करूंगी और अच्छे से करूंगी दिल लगा के काम करूंगी हाँ बिहार की तो लड़की ही फिल्म में लेकिन बिहार के लोग ये करेक्टर बहुत मैं बहुत कम शब्दों में फिल्म में भी इनकी करेक्टर को डिस्क्राइब किया हूँ कि क्यों वो पंजाबी है हम बिहार के लोग पंजाब में भी हैं इस वज़े से वहां हमारे लोग ह और उनसे कैसे एक बच्ची पैदा होती है और वो पंजाबन होकर के लोड़ती बिहार और अपने करेक्टर को ऐसे खुष्णुमा माहौल पैदा करती उस सीन में कि आपको मज़ा आ जाएगा और इतनी सारी बात है लेकिन बोच्पुरियों के बीच में तो वो बड़ा मसदा है और काफी मज़ा आएगा आपको देखने में और जो और शुरू में कुरला उतरते थे तो महां पंजाब महराज इखटा तो एक चीज़ इतनी सारे इंटर्वे में एक चीज़ चुड़ गया है जो मुझे में बहुत जरूरी था करना इसमें पूनम दुबेजी है जो अ करना इसमें वो मतलब रोते दोते मिलेंगी काफी डिफरेंट करेक्टर है और बहुत ही प्यारा रोला और हमारे लिए बहुत चैलेंज था कि मैं जब डिजाइनर पुनमा जी से बात कर रहा था है यही था कि उनके करेक्टर को दम बदल देना वो एकदम सिंपल घरेलू ल और काफी अच्छा मुझे उनके साथ जब बाते हैं वो इस करेक्टर को ले करके हुई तो मुझे लगा कि हम कुछ अलग निकाल पाएंगे जाएगे और लोकेशन का चाहिए तो फुल्ब जन्रोरी को हम शूट शुरू कर रहे हैं और राची जहरखन में बहुत ही प्यारा लोकेशन है खुब्सूरत शेहर है और ग्रीन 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 तो हमें स्क्रीन में काफी कुछ कलर देखने को मिलेगा जहरखन है तो कई सार शेड है वहां पर बहुत प्यारा प्यारा लोकेशन है और मेरी यही कोशिश है कि मैं जब भी लोकेशन में गया मैं वहां के लोकल प्रड़क्शन से एक ही बात कहता था क्या यहां पर शूटिंग हुई है तो कहते थे कहा हुई है तो मैं वो रिजेक कर देता था था मैं ब बहुत पहले चोड़ा है कहा है जबर Barnes जो कर रहा हूं वही करने दोना क्या जबर जस्ति po जबर जाएं उसमें इसमें बहुत जादा टेंशन हो जाएक कि पता लग रहा है जो भी मिल रहा है वो भी ने मिलेगा तो अच्छा है मैं जहां हूं वही सेटल रहने दीजा इस में फिल्म में वही लड़ाई है प्रेम की ही तलाश है अब वो तलाश प्रेम युद्ध एक में होती है या दो में होती है पता नहीं अब ही तक तो अज तो बस रिकॉर्डिंग मुझे पता पड़ा है कि मैं आज जो गाने जा रहा हूं उस फिल्म का नाम है प्रेम युद्ध जो मतलब नाम से प्रेम युद्ध बहुत अच्छी मूवी है इसके स्टोरी बहुत फैंपली वाली स्टोरी है और गाने भी जो मेर अब बाकी आगे आपको डाकर साब एक्स्लेइन करेंगे ओवेजली एक्दम प्रेम से बढ़ा हुआ है और युद्ध है पूरा यह भी गाना भी लेकिन प्रेम का कि सम्चिंग रोमेंटिक गाना और प्यार वाले गाने हैं बहुत अच्छा रोमेंटिक गाना है दामोदर जिस जा रहा हूं मैं तूनों भी समझ रहा हूं लेकिन सबसे बड़ी बात है कि प्रेम वाले गाने हैं मैं गाने के बाद मैं आपको जैसे मैं भी समझ रहा हूँ कि जो गाने हैं वो बहुत ही अच्छे मेरे हाथ में है अच्छा है आगया आप पुरा गाना सुनेंगे तो ये बहुत फैमिलियर गाना है और एक बड़ा पसनल सा और बड़ा प्यारा सा गाना है तो तु ही तो है नंबर वन पीस, एदोनों गालों पे लूँगा डबल केस, तु ही तो है मेरा नम, तु ही तो नमबर वनवन है पीस, ऐसे गर गार है, तैंक यू सर। इस्टूडियो में तो रेकॉर्डिंग ही चलेगा आज वेबेंड फ्रेम एस्टूडियो जो अंधेरी में है यहाँ पर आज रेकॉर्डिंग होना है जिसके सिंगर मनुज मिस्राज याय हुए है और यह फिल्म का नाम है प्रेम युद्ध बहुत आशिक फिल्म है इसके डा प्रेम युद्ध जिसके में अभिनेता गौरो जहां है और निलू संकर जी है और समर्ष चतुरबेरी जी भी है बहुत सारे कलाकार है बहुत अच्छे गाने इसमें इसमें गीतकार है फडिंदर राव राजेश मिस्रा जी पॉन पांडे दो चार लोग गीतकार है और संज गाने इसमें है शाट गाने हैं शाट गाने में ज़्यादा डूइट गाना है और इसमें मतलब फैमिलियर ही गाना है दविद फ्रेम युद्ध जो नाम है तो इसमें एक हेरो दो हिरोईन है और गाने सब अच्छे ही होंगे अलगलग टैप के कुछ रमांटिक होंगे फिल्म की जो एक्टर है गोरौ जालों के दो cho Вы नेहीं अपने अ संके असाम के असार और के उलिणा के वो हाँ कई तो सुपर अश्टार हैं लेकिन यहां पे पर ष्क प्रिवाब मैं कई भ fire मोलने काम किया यहां तकि भोजपूरी के शपर पहले दूसरी बनी थी बाप रेभाप को उत्कल के और बहुत अच्य फिल्म बनी और वैसे भी गवरजा एक आर्टिस्ट है, कलाकार है, देखने में भी और उनके अंदर आर्ट भी है, बड़ा अनुभव है उनको आर्ट का, तो हम यहीं उमीद करते हैं कि यह फिल्म में अच्छा काम करें, और नीलू शंकर जी भी है, वो भी हमारे एक फिल्म बिहार एक्सप्रेस की हिरोईन थी, तो फिल्म अभी बंद पड़ी है, रुकी हुई है, तो हमारी सुब्कामना है उन लोग के लिए कि वो अच्छा काम करें, आगे बड़े और तर्जकों से अनुरूद है कि यह फिल्म को देखें, और उमीद है कि यह फिल्म अच्छे बनेगी गाने अगर आपने हमारी इट